pakistan के प्रधानमंत्री Shahbaz शरीफ ने भारतीय समकक्ष नरेंद्र modi के साथ ईमानदार और संवेदनशील वार्ता की इच्छा जताई है। वो कश्मीर मसलों समेत कई और मुद्दों पर गंभीर वार्ता करना चाहते हैं। उनका कहना है कि भारत के साथ तीन युद्ध देश में परेशानी, बेरोजगारी और गरीबी की वजह बन गए हैं। शरीफ का बयान ऐसे समय में आया है जब उनका देश भयंकर आर्थिक संकट से गुजर रहा है। मुद्रा संकट की कमी से जूझते pakistan के दोस्त भी मदद करने से बच रहे हैं। आपको बता दें कि Shehbaz ने अंतर्राष्ट्रीय अरबी न्यूज़ चैनल अल अरेबिया को दिए इंटरव्यू में कहा, भारतीय प्रबंधन और पीएम modi को मेरा संदेश सिर्फ इतना है कि हम एक साथ बैठें और कश्मीर समेत आपसी ज्वलनशील मुद्दों पर बातचीत करें। हमें एक दूसरे से झगड़े बिना एक दूसरे के साथ आगे बढ़ना है, न कि समय और संपत्ति को झगड़े में बर्बाद करें। शरीफ के बयान से पहले pakistan के दो लीडिंग अखबारों ने लिखा था कि देश में तो संकट गहराता जा रहा है और शरीफ को दुनिया के सामने हाथ फैलाने पड़ रहे हैं, लेकिन भारत दिन रात तरक्की की नई कहानी लिखने में लगा हुआ है। pakistan के पीएम शरीफ ने इसके बाद कहा, हमने भारत के साथ तीन युद्ध लड़े हैं और ये युद्ध परेशानियां और बेरोजगारी की वजह बने हैं। हमने इनसे सबक लिया है और अब हम शांति से रहना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए पहले हमें अपने वास्तविक मसलों को सुलझाना होगा। शरीफ ने आगे कहा कि दोनों देश परमाणु संपन्न देश हैं और दोनों के पास हथियार हैं। भगवान ना चाहे अब अगर कोई युद्ध हुआ तो फिर किसका अस्तित्व बचेगा, किसका नहीं, ये कोई नहीं जानता। pakistan के रक्षा विशेषज्ञ शहजाद चौधरी ने कुछ दिनों पहले एक्सप्रेस ट्रिब्यूनल के एक आर्टिकल में लिखा था। इसमें उन्होंने चेतावनी दी थी कि शरीफ को अब देश की अर्थव्यवस्था सुधारने के बारे में गंभीरता से सोचना होगा। उनका कहना था कि भारत वो देश है जिसकी ज़रूरत अमेरिका और pakistan दोनों को है, जो एक दूसरे को फूटी आंख नहीं सुहाते। उनकी माने तो भारत अपनी नीतियों और शर्तों पर आगे बढ़ रहा है। वह यूक्रेन से जंग के बीच ही प्रतिबंधों को दरकिनार करते हुए रूस से तेल खरीद रहा है। उसकी जनता को फायदा हो रहा है। उन्होंने शरीफ को ध्यान दिलाया कि इस समय यूके नहीं, भारत दुनिया की बड़ी पांचवी अर्थव्यवस्था है। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए JANHITTIMES।